नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the knowledge buddy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ Calcutta University के बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर के माइक्रो इकोनॉमिक 1 2018 का Question Paper आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। और साथ ही आपको यह भी बताऊंगा कि इस पेपर में कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का आता है। और इस वीडियो के लास्ट में आप सभी को बताऊंगा कि आप लोग माइक्रो इकोनॉमिक 1 2018 का Question Paper का पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हो। यह सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, तो इसीलिए आप लोग इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन सही सही मिल सके। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल the knowledge buddy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बिल्कुल भी देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये है माइक्रो इकोनॉमिक 1 2018 का Question Paper, जिसके बारे में अभी हम जानने वाले हैं। उससे पहले आप सभी को इस Question Paper के पैटर्न के बारे में जानना ज़रूरी है, तभी आपको आगे अच्छे से समझ आएगा। जैसा कि आप सभी को पता होगा, माइक्रो इकोनॉमिक का एग्ज़ाम होता है 50 मार्क्स का और स्टैटिस्टिक्स का एग्ज़ाम होता है 50 मार्क्स का। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं माइक्रो इकोनॉमिक 1 2018 के Question Paper के बारे में। इसके बाद मैं फिर से एक वीडियो अपलोड करूंगा, फिर उस वीडियो में हम जानेंगे स्टैटिस्टिक्स 2018 के Question Paper के बारे में। फिलहाल इस वीडियो में हम बात करते हैं माइक्रो इकोनॉमिक के क्वेश्चन पैटर्न के बारे में। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, माइक्रो इकोनॉमिक का एग्ज़ाम 50 मार्क्स का होता है। इस 50 मार्क्स में 40 मार्क्स का एमसीक्यू पेपर आता है और जो 10 मार्क्स बचता है वो 10 मार्क्स आपका इंटरनल असेसमेंट होता है कॉलेज में। अब चलिए जानते हैं 40 मार्क्स के एमसीक्यू पेपर के बारे में। इस पेपर में दो ग्रुप होते हैं, ग्रुप ए और ग्रुप बी। ग्रुप ए में 1 मार्क्स के 10 क्वेश्चन आते हैं और ग्रुप बी में 2 मार्क्स के 15 यानी कि 15 क्वेश्चन आते हैं। तो 1 इंटू टेन हो जाता है 10 मार्क्स और 2 इंटू फिफ्टीन हो जाते हैं 30 मार्क्स और टोटल मिलाकर हो जाते हैं 10 प्लस 30 40 मार्क्स। अब चलिए जानते हैं ग्रुप ए के क्वेश्चन के बारे में।
आइए दोस्तों जानते हैं ग्रुप ए के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन के बारे में। बोला गया है if the absolute value of price elasticity of demand for a commodity is 1 throughout the demand curve then the demand curve is. यहाँ देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में जो राइट आंसर होगा वो होगा A number option. A number option right answer क्यों है, यहाँ देखिए एक्सप्लेन करके बताया गया है। जब आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिएगा तब आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा, अभी मैं इस चीज़ को स्किप करता हूँ। उसके बाद देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन बोला गया है which of the following is not a property of indifference curve.
चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो राइट आंसर होगा वो होगा डी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थ्री, बोला गया है consider a situation where the price of wheat goes up steeply all of a sudden, how do you expect the demand curve for rice to behave. चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो राइट आंसर होगा वो होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर, बोला गया है at the point of inflection of total product curve, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव, बोला गया है assume that the firm has a fixed budget to be completely spent on purchase of two input for producing a single output, what is the name of the locus of different combination of the two inputs which can be purchased with the aforesaid budget. इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बोला गया है the shape of an average fixed cost curve is, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन, बोला गया है which one of the following cost is not relevant to the long run, इसका राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर एट, बोला गया है what is the shape of the M R curve of a perfectly competitive firm, इसका राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, बोला गया है which of the following is not a feature of perfect competition, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर टेन, जो कि ग्रुप ए का लास्ट क्वेश्चन है, बोला गया है if a specific sale tax of ten rupees is impose in a perfectly competitive market, how will the market supply curve behave, इसका राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन। अब देखिए दोस्तों स्टार्ट होता है ग्रुप बी, जो कि टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है। इसमें बोला गया है first number question, when the price of a goods falls from ten rupees to eight per unit, quantity demanded increase from one thousand two hundred fifty to one thousand seven hundred fifty unit, the absolute value of price elasticity of demand for a goods is, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। अब चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन की ओर। बोला गया है in the context of Marshallian demand theory the marginal utility of money is, इसका राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थ्री, बोला गया है in ordinal utility analysis the marginal rate of substitution between two goods X and Y is defined as the symbols have their usual meanings, इसका राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर, बोला गया है the income consumption curve is the locus of different equilibrium points, इसका राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव, बोला गया है assume that the absolute value of price elasticity of demand for a commodity
Is 1. When the price is 4 rupees, the demand is 300 unit. What amount will be demanded if price falls to 3 rupees? इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद बोला है question number 6। Question number 6 बोला है when the total product curve relating to labour is falling. इसका राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 7, बोला गया है what is the total cost of production of 300 units if fixed cost is 10,000 and average variable cost is 20 rupees. इसका राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 8, बोला गया है the minimum point of marginal cost curve lies. इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद बोला है question number 9, let the total cost of producing different unit of a product be as follow. यहाँ देखिए एक टेबल दिया गया है और पूछा गया है when are the values of A F C and A V C for 10 unit of output. इसका राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन। उसके बाद है question number 10, when average cost is rising the marginal cost is. इसका राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन। उसके बाद बोला है क्वेश्चन नंबर 11, बोला गया है a perfectly competitive firm making a loss in the short run will stop production when. इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद बोला है question number 12, in the long run a firm under perfect competition earns. इसका राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन। उसके है question number 13, let the price fetched by a perfectly competitive firm be equal to 7 rupees. Some data a short run MC are given below. यहाँ देखिए एक टेबल दिया हुआ है और पूछा गया है at what output level can the firm expect to maximise its profit. इसका राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन। उसके बाद बोला है question number 14, the short run supply curve of a firm under perfect competition is. इसका राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद बोला गया है question number 15, in the Marshallian framework a disequilibrium situation is brought back to equilibrium through. इसका राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन। तो ग्रुप बी में 15 क्वेश्चन 2 मार्क्स के हो गए। तो इतने ही हैं ग्रुप ए और ग्रुप बी में क्वेश्चन। आप लोगों को पता चल गया होगा कि इकोनॉमिक में किस टाइप का और किस लेवल का क्वेश्चन आता है। तो इतने ही क्वेश्चन थे 2018 के माइक्रो इकोनॉमिक 1 के Question Paper में। मैं आशा करता हूं आपको इन सभी क्वेश्चन के बारे में पता चल गया है। तो दोस्तों ये आप लोगों ने जान लिया माइक्रो इकोनॉमिक 1 2018 के Question Paper के बारे में। अब दोस्तों बात आती है कि आप लोग इस Question Paper के पीडीएफ को कैसे डाउनलोड कर सकते हो।
दोस्तों pdf download करने के लिए आपको सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना होगा और हमारे चैनल the knowledge buddy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना होगा। उसके बाद आप लोग अपने जीमेल आईडी का नेम कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, मैं आपके जीमेल पर इस पीडीएफ को सेंड कर दूंगा। या फिर आप लोग मुझे मेरे फेसबुक पेज या मेरे इंस्टाग्राम पेज पर फॉलो करके वहां पर मैसेज करिए, मैं आपको वहां पर इस पीडीएफ को सेंड कर दूंगा। मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग वहां क्लिक करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो के बारे में पता चल सके। और दोस्तों लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगा, यदि आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल the knowledge buddy को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। मिलते हैं हमारे ऐसे ही वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक पर, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।